नमस्ते बार मित्रों, कक्षा पांच विशे हिंदी, हिंदी विशे में इकाई नमर चार, सोच अपनी अपनी, आपकी जो पार्थे पुस्तर थे, उसमें पन्ने नमर 20 पर यह दी गई कि आप जैसे जित्र यहां पर एक चित्र दिया लिया है, उस चित्र को आपको अपनी सोच के अनुशार बताना है तो हमारी जो सोच होती है, विशार होता है, वह हमारे दिमाग के अनुशार अलब रिकतरा का होता है कहीं positive energy कंतारत नो सोचता है कोई नतारत नो सोचता है किसी को अच्छा दिपता है किसी को गुरा दिता है तो यह वैसे नहां पर चौंहारे बाठेश पूस्दक रै उसके पन्य नम्र 20 पर हमें एक चित्रे दिया हैłem उस चित्रे पर बताऊंगी आप अपनी सोच के अनुशार भी उस चित्र को सोच सकते हैं और लिख सकते हैं तो यहां पर हम देखें तो यह चित्र है वह एक प्रकुरुती के गोद में खिले एक गाउं का चित्र यानि तुझे आपको खुद्रों की भातावरान चे एक वातावरान ती अंदर सुन्दर में जानों एक गाम आपे दुझे इस गाम में कई सारे घर हैं, मंदिर हैं, पेड़ हैं और परबंदी हमें निखाए देगा हैं तो यहाँ पर इस चित्र में हम नेख सकते हैं, यह एक सुन्दर गाम का चित्र हैं और इस चित्र में हमें घर, मंदिर, नाडियता पर, पक्षी उड़ रहे हैं सूरज, परवर, गाय, चरवा, हां, कुत्ता, आजी का चित्र हमें दिखाब है तो इस गाम का जो हमें जित्र दिया गया है, उस गाम में यहाँ सुबह के वार्ता बरेंदा जित्र कि सुबह हुई ही है और सुरज में बहुत निकल लगाना, उसका यहाँ पर जित्र हमें दिया गया है गरं पर खोल्ट के क्छ चिर वहांत सब्लक्ष में, फ़ चैनल को परवरी की लिट से निकलता है वहें, वहांत्य है और वहांत्य तो सब्लिकों मैं युर्ड कि को समय को दिन सब्सक्राइज है तो जे पक्षी छे राख रहे तो पोता ना माड़ा मां शुई जाय छे तो ये गे छे के पक्षी सुबव होते ही दाना चुखने के लिए निकल पड़े थे तो पक्षी छे एवजा सवाई खजाई एमने पन भूख लगे तो पक्षी सुबव होते ही दाना चुखने के लिए निकल पड़े थे उसके बाद तो कि जे मंदे है उन मंदे में हमेशा आजमा लगा सकते हैं कि सुबव के शमय घंट बज़रा है अब उसके बाद है कि चरवा हाँ तो चरवा के ववव अपनी गाई को लेकर चराने के लिए जहा रखा थे चरवा हाँ अपनी जो गाई के इस धैड़े वकर याँ पर हमें जुक्रमे काई की गईगे इसलिए यहाँ पर हम गाई बोलेगे तो चर्मात में वह अपनी गाई को चराने के लिए मेडान में चार रखा है उसके बार तोगे एक आजमी है वह अपने खबे कांधे पर खबो यानी कंधा तो अपने कंधे पर लकणी रखकर चल रहा है और उसके पीछे एक गुता चल रहा है वह भी एक चल रहा है वह अपनी गाई को आगे आगे चला रहा है वह पीछे चल रहा है और उसके पीछे गुता भी चल रहा है गुता देखकर हमें एसा भी लगता है कि गुता ने वह चल रहा है का पालत भी हो सकता है यानि तो येने एक उत्रों छे बाड़े लोपन हही शकें छे बने ना पाड़े लोपन होई शकें छे अपने इन्य रोपन शके एक उत्ता पालतु भानु है उसके चैन के तो घाम की जो सरगत है उसके बाज दी एक बाग का यानि बगी reduce的人 का एक चित्र है परीज कित्र में तीन बालग खेल रहे हैं उसमें दो लड़किया है और एक लड़का बागता चित्र लड़के उस बाग में तीन बालग खेल रहे हैं उस कित्र में दो लड़किया है और एक लड़का है उसमें तो लड़किया है वह तिकलियों के पिछे भाग रही है बहुत मचाता है तिकलिया पकडने में तो यहाँ पर दोनों दी लड़किये वह तिकलिया पकडने के लिए भाग रही है और इस बालत प्रेट जो लड़ता है वह वी इतली को पकड़ने के लिए इसके पीछे भाग लगा है। इतली का अर्षोता है पतनी। जे पतन के उचे पकड़ने आपने यां जोई जोग पलागा। पतन क्या हो एक को मज़ रंग बेर लेका। तो यां पकड़ने आपने को प्वूंग जोई तमे तोजी ना आन चोई। तमे लुभूंगज जोए पतन क्यों जोई नति आव पकड़ियों पतनं के यां जोई पकड़ने केश सुंतार मुए अलाड़वलूर्वर में आपने चुबाँमामाणे। पेवा पतन देया छे, जे तुटली एने पकड़वा माटे जाए वे चोकरी आने चोकरो त्राणे इनी बाचर बाचर हगे छे अने त्राणे इन चला सु तो कि तीनों के तीनों बत छे बाग में खेर रगे है बाग में क्या होता है? तो बाग में विश्वयन पत्ती होती है, जूला होता है, होते होते है, फूल होते है एसी काई सारी चीज़े हमें देखनी को मिलती है यहाँ पर सोच अपनी अपनी पांट में हम इकाई में हमने लेखा कि एक आश्मान में उस आश्मान में पक्षी उड़ रहे हैं सुबह होते ही पक्षी ताना चुदने के लिए अपने गोसले से निखल पड़े उसके बाद तो चित्रा में हमें परवर दिखाई देते हैं, पेड पोजे दिखाई देते हैं, कुछ घर मन दिर भी हमें देखने को मिलते हैं उसके बाद देखें तो घर के पीछे हमें दो बड़े बड़े पेड लिख दीखे हैं, उच्चे हैं तो वह दोनो जी पेड ना लेइल के हैं नारियर के पेड़ की जो हुचाय है वह दूसरे सभी पेड़ की हम जो कहा सर्था में जो को ये तो ये जी नारियर ना पेड़ छे ये नी हुचाय के पीड़ी तो कि हुची होई जे तो नारियर का जो पेड़ है उनकी संख्या इतनी है तो कि दो है उसके बाद चरवा है रहमेडान में अपनी गाये चरा रखा है फुटां चरवाने के पीछे जहा रखा है बाद पास में भी बाक्ता चित्र है बाद में तीन बच्चे खेल रहे है उसमें दो लड़की है और एक लड़का है दो लड़की है वो हो दिन्ली के पीछे बाद रही है और एक लड़का है को भी दिन्ली के पीछे भाग रहा है तो ह Midwest 20 पर चुठ धितर दिया है उसका हमने अग्रोपेन किया जैनि कि उसके बारे में हमने जानकरी ली अब हम पन्ने नंबर 21 पर आमें कि यहां पर हमें जो चित्र है इसके बारे में जो जो मानिती खटने की तो इस मानिती के आधार पर हमें इन प्रश्चों के उत्तर देने हैं आपको यह चित्र रेक्तर बहुत मजाया होगा हमें तो हम घांवें जोते हैं तोगाम में ज कई साहर बच्चे तो भी गांवें रहने के दि जी ज़्यक हैぁता है पर काप में इत्तों के हमें सुरज दिखानेता है, सुबह होते नहीं पक्षी है, वह आश्मान में, सोल करते हुए चलते हैं, यह सभी देखने का एक अनुल रख्षर है, मन भावन है, हमारे मन को हर लेता है, यह दुश्टे है, वह हमारे मन को हर लेता है, पशू, पक्षी, शुरज, पित्री, पेर, कोजे यह सब सबग सुबर सुबर जली उतकर देखना यहां हमारे आपों के लिए एक सुने से कम नहीं है तो वेसा यह शुक्रा हमें अभ्याष्टियां उसके आदर कर हम अभ्याष्ट के प्रश्णों कर देखते हैं तो इसमें हमें पहला प्रश्ण लिया गया है सुरज निकले पर पक्षी क्या कर रहे है तो हुने इत्रा में ही देखा कि जैसे ही सुरज निकलता है कि पक्षी है वह क्या करते है तो पक्षी दाना चुणने के विए उसमे से बहर भी करते है तो आश्मान में उदने रखते हैं, सुरण देखते ही पक्षी आश्मान में उदने रखते हैं और दाना चुपने के लिए एक जगल से दुस्ती जगल चुपते हैं सुरण निकलने पर पक्षी क्या कर रहे हैं? सुधनत निकने 밝ख्षी गोस्ट्रेश से निकर डानाय चुकने के लिए एच्रह रहे हैं चरवां क्या कर रहा है तुर चरवां हां खाय चर रहा है उसके बादे थिसरा नारे के कितने पह है हमने अपय अप एपयी उसकी खिंती की फिर नारियर के पेड़ है वह घर के पीछे पर मंदिर के पास हमें लिखाई देते हैं वह कितने हैं तो तो नारियर के कितने पेड़ हैं नारियर के दो पेड़ हैं उसके बादे चौता ब्रिश्ण, चित्र में घर कितने, तो हमारा जो चित्र है उसमें हम गीती करें, उसमें हमें घर, तो मंदिद ये पास एक है, उसके आगे तीन है, और नारियन का जो पेर ते उसके पास ती एक, यानि तो एक, दो, तीन, चार और पांच, तो नारियन के कितने पेर है, चित्रा में घर इतने है, तो चित्रा में घर पांच है, उसके बाद आच्वा प्रिश्ण, बच्चे बगीचे में क्या कर रहे हैं, तो जो तीन बच्चे है, तो लड़की और एक लड़का, तो तीनों ही बगीचे में क्या कर रहे हैं, तो तीनो अब ही बगीचे में कितले के पीछे भाग रहे या फिर ऐसा भी निक्षकते हैं कि बच्चे में खेल रहे चठा प्रश्ना चरवाय के हाथ में क्या है तो हमने देखा जिक्रक आउलोकन कर्देशमें कि चरवाय के हाथ में लबडी है चरवाइ के हाथ में क्या है? चरवाइ के हाथ में नवड़ी है अग मेरा दूसरा प्रश्न ने सोच कर बताई तो यानि हमारे जो भी एक CLIENT भी गई है उस CLIENT के आधार पर बहुत यक्ति क्या सोच था होगा उसके बारे में हमें बताना भी उसमें पॉलादे चरवादी क्या सोचते होगे यहाँ पर हमें दो चरवादी दिये तो चरवादे सुबस निकलते अपनी भेड़ बकर्या या गाईट में इसको लेकर तो वह सोचते समय क्या आशर निकलते समय क्या सोचते होगे तो चरवा है जब भर से निकरते हैं तब सोचते होगे कि अब हम सुबर सुबर कहां जाएं किदर जाएंगे तो हमें ज्यादा घास मिली क्योंकि हम गायत को लेकर जाते हैं गायत उखी रह जाएं तो ऐसा तो नहीं हो सकता इसलिए दोबर सोचते होगे कि हम इस थान पर जाएं तो हमें ज्यादा घास मिलेगे या फिली एसा बिलो सोच सकते हैं कि इस ताद ओपर दी जो रोटी है वह रोटी हम इस थान पर रुटी तो वहाँ खाश सकते हैं उसके बाद तो एसा सोचते होगे कि सांग को हम घर को पटे यहांसे घर से निकलते हैं, तो ऐसा सभी उनके निमार में आता है कि हम यहांसे किधर जाएंगे, कि इतना दूर जाएंगी, तो हमें घास भी लेगी दोपर की होते हैं, कहां इस थान पर खाएंगे या कि जब हम साम का शमय हो, तो कई बर ऐसा भी होता है कि उन्हें जो घर होते हैं, बहां से धास की सोज इतना भू नगाल चाए है कि सामख को लटते समय बहुत देव हो चाए है तो यहाँ पर एक सबी वह सोचते हैं कि सामख को घर को लोटें है तो एसस़ भी विचाड़ में वखकी के तोच्रम है के मन में आता है अब एक दूसरा प्रश्णा, सुर्च की तलाएं पर क्या क्या होता है, सवारे सुर्च निकलते भी चारों और उज़ाला चाज़ा, मैं पता है कि अंदेरा है वह सुर्च हर लेता है, वह सुर्च की निकलते हैं हुमारी जुल सारी सुर्च की है, वह केसी तुप सोने की जैस चमकती, एक लिए दो दिन या पाज दिन सूरज नहीं निकलता, तो हमारी जो कहा जाए, तो हमारा जो मन है, वह प्रकुलिक नहीं रख, वह आपर जो सूरज में वह निकलता है, तब भक्षी है, वह अपने कोसले से निकल कर क्या करते हैं, तो कि दाना चुतने के लिए चले साते हैं, चला अपनी घाय को लेका चलाने के लिए चला जाता है, जो सुविया होती है, वह पानी हुंदी के लिए खुए की ओर चली शाती है, एसी कई सारी घटना हैं और सुबह के समय होती है, सुबह सुरज निकलते ही, जो हमारा मंदी है, उसमें गुंट बज़ता है, एसी कई सारी प्यारे खें, वह सुरेज निकलते ही हुский होने लगती है, और तीसरा है, तो वगीचे में वोते हैं, तो खया कर दें? आपर ने जिन उचे, कि आपने बगीचा में ओही एज आपने शूपद, तो तो में बदाने तो खुब मचावे, बगीचा में टॉमणा आपने इक वे गणर समय की नथी गया, वे दिवे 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 छूप मढ़े छे, तो बगीचा में जाए एक पर सूथ हाई, तो कर दो हो खुब मचा आवे, बगीचे में तुम बगीचे में बगीचे में ओते तो क्या करतें, आप अपने तरिके से लिख सकतें, में बगीचे में होती, तो फुलो को अच्छी तरल से देखती और उनकी चुल महें हैं वह मशुस करती और बगीचे को जी भजी लेती, फिस्वें परकी से विसलती, जूले पर जूलती, पार्टी इनल उधर खेलती, यह सारी खिराये में भगती अग कुटा क्या सोच रहा होगा, यहां पर चर्गाहने उस चर्वाहे के पीछे कुटा जा रहा हो तो कुटा रे वह क्या सोच रहा होगा, तो कुटा सोच रहा होगा कि में इसके पीछे जाओ क्या ना जुला अगर मैं इसके पिछे जाओगा तो यह मुझे मारेगा या कुछ खिलाएगा कि क्या होगा खुट्टारे महर सोचता है कि जवलागे के पिछे पिछे में जाओगा पर मैं आगे जाओगा और मुझे कुछ खाने को मिलेगा या मैं यह मुझे भीच रास्ते पर छोड़ देगा क्या हो यह सब गुत्या है वह सोचता है गुत्या एसा भी सोचता है कि मैं एसा भी होचता है गुत्या एसा सोचता है कि मैं इस आद्मी के साथ साथ जहूँगा कोई इसकी रखशा करका, उसकी रखवाली करका, इसकी जो गाय, मगर या जो भी है उसकी में रखवाली करका, और इसकी घर के में रखवाली में करका, ऐसा भी खुदा सोच सकता, उसके बार रे 5 बार, तिक्ली उन्ती कम, तो तिक्ली पज्चिये इसरे लोगती है, 2 या 3 पकशी 7 साथ जय उन्ते, तो 2 या 3 पकशी 7 साथ उन्ते हैं, उसके बार में किसरा, चिंत्रगे आधार पर प्रश्णों के उत्तर दिजी, तो यहां पर एक जित्र दिया गया है और यह हो एक कहानी के आधार बर से हमें जित्र दिया गया है तो इस कहानी का नाम में तोपी वाला फेल गया यानि कि जो तोपीों का व्यापार करता है एसा तोपी वाला व्यापार हम एसा भी हम बोल सको करें तो यहाना पर हम कुछ पहले इसकी जानकारी में रहते हैं उसके बाद इसका अभ्याद करेंगे तो यहाना पर तो व्यापारी हैं एक व्यापारी होता है वह यह व्यापार करता है कौन सो व्यापार करता है तो टोपिया भेजने का वह व्यापार करता है तोब अब ये टोपरी हुदी है उस टोपरी में कई सारी टोपिया रखकर एक गाउ से दुसरे गाउ से तिसरे गाउ ऐसे सभी गाउ में चलते चलते यह टोपिया बेशता है और बोलते बोलते निकलता है तोपिया लेलो तोपिया लेलो तोपिया एसे वह बोलते बोलते निकलता है तब ये गाउ से एक पर ऐसा होता है कि एक गाउ में वह पूरे दिन में फिर लेता नहीं यानि कि वह उस हमें चोग उसका ब्रयापार करना का वह पूर्णा हो जाता है इसलिए दौपर किश्व में वहर एक काम में जब उसकी पेरी मूँ चाली है तो वहर दूसरे काम के रिए नहीं करता है कि अब मैं किसे है तो कि दूसरे काम के रिए चलता है तो वहर एक काम से दूसरे काम के रिए चलता है तब क्या मुता है तो के बीच में जंगल आजा तो जंगल में एक साइब पर उसे भूखर तो वह पेसा चोप रोटी या कुछ लाया था वह खाना खालेता है और खाना खाने के बार वह पेदल चल रहा था इसलिए उसको बहुत ठाप चुपा था इसलिए वह खोडी देव वहाँ पर लेट जाता है इसी देख रूख्ष के नीचे वह लेट जाता है वह लेट आए तबी उसकी ठकान की कारण उसे गवरी निद आ जाती है जाए दिन आने के कारण वह सोचाता है तो वह उसी शमें उसी पेड़ पर करही nossa लासरे ूंदल आ जाते हैं जाते हैं बंदर तो सभी मंदर आ जाते हैं और बंदर क्या दरते हैं तो बंदर में वह भु हुझ है इसा करने रखते हैं और जब सभी मंदर ने गोंटे खिएं युस मंदर में से एक सै躇न गजां में उशन इनुस हैं उसने क्या दिया, तो जैसे वे अपारी ने अपने उपर डोपी बाने की, वैसे ही तो उपरी में लेकर उसने निपाने सबहते हैं और भीह ऐसा सिंखने लग हैं सबहते हैं एक के फ़र एक के बार देछा आपकरीन तोप्री तोप्री में तोपरी मेंस लेते हैं आपक व्हेर में कुछ तोपर्त है इसकी पहुता है जो उसकी नीज़ कुलती है तो वह देखता ही कि उसकी जो टोपरी है वह खाली उसमें एक टोपी नहीं तब ही उसकी जो नजर में वह उपर बेटे बंदर पढ़ती है जो बंदर होती है उसके उपर उसकी नजर पढ़ती है और उसमें देखता कि सभी बंदरों में टोपिया पहुंदी बंदर उनके पास है डोपिया लूखे से तो इसके लिए जो वैपाइन है वह सुचता है क्या करू तो भी उसके दिमार को जो अपनी जो सीर पर रहे की डोपी है वह जो डोपी उसको उठाता है और उसको उठाकर जनीली पर पटाच देता पारी क्या कन चाहिए? तो उसके सीफ पर तोपी रखी हुई कि उस तोपी को लेकर उस तोपी को जमीन पर पटख दिता वैसे ही सभी मंदरों में क्या किया का उपने सिर्फ बजिर लेकर तोपी क्या की पिछे पर पटख दी वे इस तरब जो म्यापारी है उसकी जो युक्ति की विचार तो वह पाम आचाता है लग चाता है इस तरब जो व्यापारी की टोक्री में से जो टोपिया वह बंदर ले गए के वह सभी उसके पास पामस आजाती है और जो म्यापारी है वह सारी टोक्री आघे वह इखटी कर लेता है वह बंदर लेता है कि जितनी सारी टोक्री उसके पास आगे जितनी की उसके पास आगे तो वह सबी टोक्री में बंदर लेता है और अप्ड़ लेता है । एंगे तो थोने काहली सुणी उसके आज पर प्रस्टब के उतर भी देखे जैए वाल व्यापारी की क्या और जह जा रहा है तो व्यापारी टोक्री में टोक्री लेज़ता है तोक्री में बढ़कर तोक्री ले जा रहा है अब पिछे उत बढ़ना परटिये तो उसमें व्यापारी तोक्री कहां रखता है तो व्यापारी है वह पेड के नीचे तोक्री रखता है व्यापारी कहां तोक्री रखता है तो व्याबारी पेर के नीचे तोपली लगता है अब की स्रा है? पेर के उपर वा है तो आपने अभी अभी नाने में शुना कि पेर के उपर वा है? पेर के उपर पर है बंदर उन्हें तोप्यों का क्या क्या? बंदर उन्हें तोप्यों का क्या क्या? सबी बंदरों ने क्या किया तो जटपट से जो टूपिया उन्हों ने नीची और सबी अपने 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 सिर पर अहां लिए व्यापारी ने क्या क्या उसको तो सबी बंदरों के पास से अपनी टूपिया वाफस लें इसके व्यापारी ने क्या क्या तो व्यापारी ने अपने स्धीर पर से टोपी लेकर जमिन पर पटट दी बंदरों ने टोपिया क्यों फेल दी? तो बंदरों ने व्यापारी की नखल दी बंदरों ने व्यापारी ने छोटिया वेश से लिवाँ का रहे दे तो मंदरों ने टोपिया क्यों पीदी, क्योंकि मंदरों ने व्यापारी की लटनी, व्यापारी ने टोपिय पेड़ी, इसने मंदरों ने भी पेड़ी, व्यापारी क्या करा है, तो व्यापारी है, वह क्या करा है, तो सभी मंदरों ने अपने सीर पासे जोचो टोपिया निक अगटा टना तो सभी को उपया आपारी कि वह इखटी कर रहा है पटण रहा है तो यहां पर हमारे जो कहानी के आधार कर चुप्रस्टन है वह हमने देखे अब उसके बार में चौधा प्रस्टन नीचे दिये गए चित्र के आधार पर पांच बाखें तो यहां पर हमें चित्र दिया गया है उसके आधार पर हमें पांच बाखें लिए तो यहां पर आप अपने तरिकेशे लिख सकते हैं मैं यहां से कुछ बाख्या पूलते हूँ तो यहां पर यहां एक चित्र बाख का है उस चित्र में हमें दो पहार यानि की परवत यानि पहार दोनों भी दिख सकते हैं पहार दिखाए देते हैं एक व्रोक्ष दिखाए देता है गरुष यानि पे एक पेल दिखाए देता है ुछ पोजे दिखाए देते हैं और बाग का जब आर री ब्राश तो यहां पर इक पृस्लम पट्टी के पेछ एक सीडी भी, ये सीडी से उपर चट कर हम विसल सकते हैं सीडी के उपर हम चटते हैं और विसलन पट्टी पर बैट कर हम विसल सकते हैं तो वैसे लिगा पर एक लड़की है वह लड़की सीडी पर से चट कर विसलन पट्टी से विसल रही है और पास में एक लड़का प्राये और लड़का वहाँ लड़की को देखकर खूश्ट है बैयां पर यह दोनों भाइबान है वह बाग में खेलते समय बहुत खूश्ट दिखाई देखे है आप भी दोनों भाइबान हो क्या दो भाइबान हो दो भाइबान हो आप भी दोनों जब साथ होते हैं तक इतना बजाता है बहुत मजा अधर वेश ही यहाँ दोनों भाईबहण जो बाग में खिलते हैं उस समय को दोनों को बहुत मजा अधर पीसे इस कित्र को हम देख रहे हैं यह एक बागा जित्र है इसमें दो पहार गे, एक पेड़ गे, कुछ पौधे दिखाए लेते और इस जो जित्र है उसमें हमें एक फिस्लन पत्टी और फिस्लन पत्टी के पीछे है हमें एक सिर्णी दिखा लेते और इस चित्र में दो बाला के जो खेल रहे उसमें एक लड़की है बहुत पिसलन पट्टी से पिसल रही है और बाला के बहुत ताली बजा पर खुश हो रहा है तो इस तरह इस चित्र में दोनों भाई बहुत पुश्ट है तो यह अबर हमारे जो इकाई चार है उस इकाई नमबर चार सोच अपनी अपनी उसमें हमने देखा कि एक काई का चित्र है उसके पास में बाग का चित्र है और अभ्याश और उसके बार हमें जो चित्र के आधार पर कहानी है उस कहानी के बारे में भी हमने अभ्याश किया उसके बार एक चित्र दिया हुआ था, उस चित्र के आधार पर हमने उसके अनुशार कुछ वाक्य भी लेखे वैसे ही यहाँ पर में आपको आप कुछ प्री भी है, घर पर बैठे बैठे तो एक आपको प्रावरुती भी मुझ दाम देते हैं, कि आप अपनी घर पर बैठे-बैठे, कुछ पूल है, तो वह पूल के चित्रा अलेकर तरह के बना शकते हैं यहाँ भी कोई उत्रतित रश्य है, वह भी आप बना शकते हैं, कि एसी कुछ प्रावरुती हैं, वहाँ आपको घर पर बैठे करनी हैं तो यहाँ पर हमारी चोई काई चार हैं, सोच अपनी-अपनी वहाँ आपको पूल करते हैं